नमस्कार दोस्तों, सुरेन हिंदी क्लास में आज हम पढ़ते हैं आधुनिक काल में कविता में भारतेंदु युग। भारतेंदु युग जो है उसका काल 1850 से 1900 ईस्वी तक रहा है, क्योंकि भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाम पर इस युग का नामकरण है। भारतेंदु युग के या भारतेंदु मंडल के जो कवि रहे हैं उन्होंने 1900 ईस्वी तक जो है वो अपनी कविता की है। इस अध्ययन में हम पढ़ेंगे कि भारतेंदु युग कब तक रहा है, इसकी प्रमुख प्रवृत्तियाँ, विशेषताएँ क्या हैं। इस युग में जो है वो पत्र पत्रिकाएँ जो है खूब प्रकाशित व संपादित हुई थी, उनके बारे में भी पढ़ेंगे और भारतेंदु युग के कवि और उनकी कविता के बारे में भी हम पढ़ेंगे। भारतेंदु युग 1850 से 1900 ईस्वी तक जो है वो चला है। भारतेंदु के जन्मकाल 1850 ईस्वी से सरस्वती पत्रिका के प्रकाशन 1900 ईस्वी तक के युग को हिंदी कविता का भारतेंदु युग कहलाता है। यानी 1850 भारतेंदु का जन्मकाल है और 1900 ईस्वी सरस्वती पत्रिका का जन्म भी है। तो इस युग को जो है 1850 से 1900 ईस्वी तक के काल को भारतेंदु युग जो है वो कहा जाता है। युग का नामकरण भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र, जिनका जीवन काल 1850 से अठारह ईस्वी रहा है, के महिमा मंडित व्यक्तित्व को ध्यान में रखकर किया गया है। इस युग में हर क्षेत्र में कुछ नवीनता दिखाई दे रही थी। भाषा, विचार, शिल्प की नवीनता के साथ साथ देश की सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक परिस्थितियों में भी नयापन था। हर क्षेत्र में जागरूकता, सजगता का वातावरण था। वास्तव में भारतेंदु युग पुनर्जागरण का युग था। यानी भारतेंदु युग जो है इसको पुनर्जागरण का युग भी जो है कहा जाता है। इस युग की कविता में विविधता आ गई थी और सही अर्थों में देश प्रेम की कविता लिखी जाने लगी थी। काव्य में राष्ट्रीय भावना का वास्तविक उदय भारतेंदु युग में ही हुआ था। तो भारतेंदु युगीन प्रवृत्तियों के बारे में पढ़ते हैं कि इस युग में कौन सी प्रवृत्तियाँ रही हैं। जैसे राष्ट्रीय भावना रही है, प्रकृति चित्रण रही है, श्रृंगारिक रचनाएँ रही हैं। भारतेंदु युगीन कविता राष्ट्रीय भावना का वास्तविक रूप दिखाई देता है और कवियों द्वारा देशभक्ति की कविता लिखी जाने लगी थी। जैसे राधा कृष्ण दास की रचना भारत बारह मासा, ये रचना जो है भारत बारह मासा जो है ये यूजीसी नेट में भी बहुत बार इसका क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है। राधा कृष्ण दास की राष्ट्रीय भावना से भरी हुई जो है एक रचना है। भारतेंदु युग में श्रृंगारिक रचनाएँ पर्याप्त मात्रा में मिलती हैं। जैसे भारतेंदु की ही रचनाएँ हैं प्रेम माधुरी, प्रेम तरंग, प्रेम फुलवारी, प्रेम प्रलाप।
भारतेंदु युग सामाजिक बुराइयों का विरोध हुआ है। इस युग में जो है भारतेंदु युग में सामाजिक बुराइयों का विरोध भी जो है वो खूब हुआ है। इस युग की कविता में बाल विवाह, सती प्रथा, छुआछूत, विधवा विवाह और पाखंडों की खूब भर्त्सना की गई है। यानी एक सुधार काल जो है ये था, सामाजिक बुराइयों का विरोध जो है वो इस युग की कविता में हुआ है। भारतेंदु युगीन काव्य में प्रकृति का मनोहारी चित्रण किया गया है। वर्षा व बसंत जैसी ऋतुओं का सुंदर वर्णन जो है वो किया गया है। भारतेंदु युग की कविता की एक प्रमुख विशेषता समस्या पूर्ति थी। समस्या पूर्ति में एक पंक्ति समस्या के रूप में होती थी और कवि अपनी विलक्षण प्रतिभा से उस पंक्ति को लेकर काव्य रचना करता था, यानी समस्या पूर्ति जो है वो कहलाती थी। इस युग की कविता में हास्य व्यंग की प्रधानता भी थी। भारतेंदु में काव्यानुवाद भी खूब हुआ है और भारतेंदु युग के कवियों द्वारा विभिन्न पत्र पत्रिकाओं का संपादन कार्य भी किया गया है। तो इस युग में कौन सी पत्र पत्रिकाओं का प्रकाशन व संपादन हुआ है वो इसमें ये दिया हुआ है। बुद्धि प्रकाश अठारह सौ बावन सन है और मुंशी सदासुख लाल इसके संपादक और आगरा से प्रकाशित जो है ये होती थी। कवि वचन सुधा अठारह सौ सड़सठ की है। भारतेंदु हरिश्चंद्र की पहली पत्रिका है, काशी से इसका संपादन हुआ है। हरिश्चंद्र मैगजीन अठारह सौ तिहत्तर में भारतेंदु हरिश्चंद्र की है, इस ये भी काशी से है। और बाल बोधनी पत्रिका अठारह सौ चौहत्तर में भारतेंदु हरिश्चंद्र की तीसरी पत्रिका, तीनों ही पत्रिकाएँ काशी से प्रकाशित होती थी। संपादन कार्य भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किया है। और <clears throat> कवि वचन सुधा सड़सठ में, हरिश्चंद्र मैगजीन तिहत्तर में, बाल बोधनी पत्रिका उन्नीस सौ अठारह सौ चौहत्तर में। हिंदी प्रदीप, ये तीन पत्रिकाएँ भारतेंदु हरिश्चंद्र की हैं। और यूँ तो पढ़ने में आया है कि इनकी एक चौथी पत्रिका का मानस भी इन्होंने बनाया था जिसका नाम पंच था, लेकिन कम ग्राहक होने की वजह से जो है वो पत्रिका जो है वो चालू नहीं हो सकी। हिंदी प्रदीप अठारह सौ सतहत्तर में शुरू हुई, बालकृष्ण भट्ट इसके संपादक रहे हैं। प्रयाग से ये प्रकाशित होती थी और इसका प्रश्न बहुत बार परीक्षाओं में आता है। हिंदी प्रदीप अठारह सौ सतहत्तर। भारत मित्र अठारह सौ अठहत्तर, रुद्रदत्त इसके संपादक थे, कलकत्ता से प्रकाशित होती थी। कलकत्ता से ही सार सुधा निधि अठारह सौ उनासी से और सदानंद मिश्र इसके संपादक थे, ये भी कलकत्ता से जो है वो प्रकाशित होती थी।
बद्री नारायण चौधरी की पत्रिका आनंद कादम्बिनी अठारह सौ इक्यासी से निकलती थी। बद्री नारायण चौधरी की मिर्जापुर से निकलती थी। और ब्राह्मण पत्रिका अठारह सौ तिरासी प्रताप नारायण मिश्र इसके संपादक थे, कानपुर से ये प्रकाशित होती थी। पीयूष प्रवाह अठारह सौ तिरासी ही है और अंबिका दत्त व्यास इसके संपादक थे, ये काशी से निकलती थी। इसी तरह भारत जीवन पत्रिका अठारह सौ चौरासी रामकृष्ण वर्मा इसके संपादक थे, ये भी काशी से प्रकाशित होती थी। साहित्य सुधानिधि अठारह सौ तिरानवे देवकी नंदन इसके संपादक थे और मुजफ्फरपुर से ये प्रकाशित होती थी। नागरी नीरद अठारह सौ तिरानवे में बद्री नारायण चौधरी जो है वो इसके संपादक थे। सदादर्श पत्रिका लाला श्री निवास दास इसके संपादक, ये इनके संपादक रहे हैं, दिल्ली से निकलती थी। और भा, भारत बंधु तोताराम इसके संपादक हैं, अलीगढ़ से निकली हुई है। और भारतेंदु पत्रिका जो है वो राधाचरण गोस्वामी इसके संपादक थे, जो वृंदावन से निकलती थी। ये भारतेंदु युग की कुछ प्रमुख पत्रिकाएँ थी जिनके प्रश्न जो है वो यूजीसी नेट में खूब पूछे जाते हैं। भारतेंदु युग के प्रमुख कवि और उनकी कविता और इनमें प्रश्न जो है वो कौन सी रचनाओं के ज़्यादा आए हुए हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र का जीवन काल 1850 से अठारह रहा हुआ है। प्रेम मालिका और प्रेम सरोवर, प्रेम माधुरी, प्रेम फुलवारी, प्रेम प्रलाप, वर्षा विनोद, गीत गोविंद, विनय प्रेम पचासा, वेणुगीत, फूलों का गुच्छा, ये इनकी पत्री रचनाएँ जो है वो प्रकाशित हुई हैं। काव्य संग्रह भी बोल सकते हैं। इसमें प्रेम सरोवर, प्रेम माधुरी, प्रेम फुलवारी, वर्षा विनोद और वेणु गीत के प्रश्न जो है वो खूब आए हुए हैं। यूजीसी नेट में पूछी हुई रचनाएँ हैं। बद्री नारायण चौधरी प्रेम घन का जीवन काल 1855 से लेकर 1923 है और ये कालक्रमानुसार इन कवियों को जो है वो इसमें लिखा हुआ है। आनंद अरुणोदय अरुणोदय हार्दिक हर्षोदर्श जीर्ण जनपद, ये महत्वपूर्ण है, प्रश्न खूब आया हुआ है इसका जीर्ण जनपद का। मयंक महिमा, अलौकिक लीला, वर्षा बिंदु, लालित्य लहरी, ब्रजचंद, पंचक, भारत सौभाग्य, भारत बधाई और कजली कादम्बनी, ये इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं जिनमें आनंद अरुणोदय, हार्दिक हर्षोदर्श, जीर्ण जनपद और मयंक महिमा, वर्षा बिंदु, इनके प्रश्न जो है वो खूब पूछे हुए हैं।
प्रताप नारायण मिश्र भी एक प्रमुख कवि थे भारतेंदु युग के। अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ चौरानवे इनका जीवन काल रहा हुआ है। मन की लहर, प्रेम पुष्पावली, लोकोक्ति शतक और त्रिप्यताम, ये रचना भी पूछी जाती है। त्रिप्यताम और श्रृंगार विलास, हठी हमीर, कली कौतुक और रसखान शतक। रसखान के जो पद हैं उनके ऊपर लिखी हुए रचनाएँ इसमें हैं। प्रेम पुष्पावली, मन की लहर जो है, इनके प्रश्न खूब पूछे हुए हैं। ठाकुर जगमोहन सिंह, इनका जीवन काल अठारह सौ उनसठ से लेकर अठारह सौ निन्यानवे जो है, अठारह सौ सत्तावन से लेकर अठारह सौ सत्तावन से लेकर अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी तक रहा है। श्यामा सरोजनी, मेघदूत, प्रेम संपत्तिलता, ऋतु संहार, देवयानी और श्यामलता, प्रेम हजारा, प्रदीपिका और हंसदूत। इसमें श्यामा सरोजनी, प्रेम संपत्तिलता, देवयानी और श्यामलता, इन रचनाओं के प्रश्न जो है वो खूब पूछे हुए हैं। अंबिका दत्त व्यास का जीवन काल अठारह सौ अट्ठावन से लेकर उन्नीस सौ ईस्वी तक रहा हुआ है। पावस पचासा, सुकवि सतसई, हो हो होरी, बिहारी विहार, ये बिहारी के दोहों के ऊपर लिखी गई रचनाएँ। आश्चर्य वृत्तांत, आनंद मंजरी, गणेश शतक और कौतुक पचासा। तो इसमें पावस पचासा और सुकवि सतसई, हो हो होरी और बिहारी विहार के की प्रश्न जो है खूब पूछे हुए हैं। राधा कृष्ण दास अठारह सौ पैंसठ से लेकर 1907 तक जीवन काल रहा हुआ है। भारत बारह मासा का प्रश्न खूब पूछा जाता है यूजीसी नेट में। देश दशा और रहीम के दोहों पर कुंडलियों की रचना भी इन्होंने जो है वो की है। राधा कृष्ण दास अठारह सौ पैंसठ से लेकर 1907 इनका जीवन काल रहा है। नवनीत चतुर्वेदी अठारह सौ अड़सठ से लेकर 1919 ईस्वी में इनका जीवन काल रहा है और इनकी एक रचना मिलती है कुब्जा पच्चीसी। और राधाचरण गोस्वामी नव भक्तमाल इनकी रचना जो है वो पूछी हुई है। नव भक्तमाल के रचयिता राधाचरण गोस्वामी और शिशिर सुषमा, भारत संगीत और विधवा विलाप, ये आठ कवि जो है वो भारतेंदु युग के जो है वो प्रमुख कवि थे और इनका ये काल था। तो ये भारतेंदु युग हमने पढ़ा है। फिर मिलेंगे किसी अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए।